अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब? आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है gajar ka Murabba की रेसिपी। Gajar ka Murabba बनाने के लिए दो किलो मैंने गाजरें ली हैं, उनको अच्छे से उनकी स्किन रिमूव करके धो के साफ़ कर ली है। अब जो है मैंने एक फोक लिया है, फोक ले के हमने इसके अंदर अच्छे से सुराख कर देने। सुराख करने के बाद हमने इस तरह से गाजरों की कटिंग कर लेनी है। कटिंग करके तो अब हमने इनको एक पतीले के अंदर डाल देना है। ये देखिए कटिंग हो चुकी है। दो किलो गाजरें मैंने ली हैं और इसके अंदर मैंने ऐड करनी है जो चीनी, वो है सवा किलो चीनी। अब हम इस तरह से डाल देंगे। अब इस तरह से हमने पतीले को हिलाना है, हिला के ये चीनी गाजरों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देनी है और फिर हमने इसको कवर करके रखना है ओवरनाइट, ताकि चीनी अपना पानी छोड़ दे, क्योंकि इसी पानी के अंदर हमने मुरब्बा तैयार करना है। अब ये देखें चीनी ने काफ़ी पानी जो है छोड़ दिया। अब हमने फ्लेम जो है वो ऑन कर दी है। अब पतीले को रखेंगे और इसके अंदर हम हमने गाजरों के अंदर ऐड करनी है वन टीस्पून सब्ज़ इलायची का जो पाउडर होता है वो हमने ऐड करना है इसके अंदर। अगर आपके पास साबुत सब्ज़ इलायची है तो आप वो डालें, नहीं है तो फिर आप पाउडर भी यूज़ करें। मैं ज़्यादातर पाउडर यूज़ करती हूँ क्योंकि मुझे जो है वो इसका टेस्ट इस तरह से ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इसको मिक्स करेंगे और कवर करके तकरीबन 20 मिनट तक हमने जो है इसको मीडियम फ्लेम पे मुरब्बे को पकाना है, ताकि गाजरें भी गल जाएं और जो शीरा है वो भी गाढ़ा हो जाए। अब ये देखिए 20 मिनट हो चुके हैं। अब मैंने इसका ढक्कन हटा दिया। अब इसको देखेंगे कि गाजरें हमारी जो हैं वो कितनी गली हैं। तो ये देखें तकरीबन जो है गाजरें हमारी गल चुकी हैं। अब इसका ढक्कन हटा के हमने इसको मज़ीद 10-12 मिनट और पकाना है ताकि इसका जो शीरा है वो गाढ़ा हो जाए। अब ये देखें 10-12 मिनट पकाने के बाद अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक टेबल स्पून भर के वाइट विनेगर। अगर आपके पास विनेगर है तो आप वो ऐड करें, अगर नहीं है तो आप लेमन जूस इसकी जगह ऐड कर सकते हैं। विनेगर या लेमन जूस ऐड करने से ये होता है, एक तो हमारा शीरा जो है गाजरों का, जो मुरब्बे का जो शीरा है ना वो जमता नहीं है, और दूसरा अगर आप इसको ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ती है, मुरब्बा आपका ख़राब नहीं होता। तो आपने ये जो है ना टिप इसके अंदर लाजमी यूज़ करनी है। तो ये देखिए कितना बेहतरीन हमारा मुरब्बा तैयार हुआ है। तो इस रेसिपी को आप अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आपको बेहद पसंद आएगी ये रेसिपी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और अपने जो ये फीडबैक है मुझे वो कमेंट्स में लाजमी दिया करें। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी पसंद आएगी, लाजमी ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।